बुड मोर्निंग, स्वागते आप सभी का Study India यूट्यूब चैनल पर तवाए शुरू करते हैं आजम SSI Istographer का वीडियो नुबर 27 जिसके अंदर हम बात करेंगे SSI Istographer के एक्जाम में पूछी जाने वाले Most Important Questions के बारे में ये वीडियो आपके सभी एक्जाम्स के लिए भी काफी Important है इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें अगर अगर तक आपने Study India यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ नए वीडियो का Notification पाने के लिए बेल आइकन बटन में क्लिक कना भी ना भूले ये दिया आप इस वीडियो की पीडियो फाइल प्राप्त कना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Group से जुड़ जाएए जिसका लिंक वीडियो की नीचे description box में दिया गया है वीडियो को लाइक करें और share करें क्योंकि आपके लाइक और share से में motivation मिलता है चले इसी के साथ सुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं पहला क्योसन पहला क्योसन है जामिनी राय किस कला से सम्बंदीते तू चितर कला से माई कंट्री माई लाइफ किसके द्वारा लिखी गई है तो ये लाल कर्षन आडवानी द्वारा माई कंट्री माई लाइफ लाल कर्षन आडवानी द्वारा लिखी गई है सियोल सांती पुरुषकार 2018 से किसे सम्मानित क्या गया है तो ये परधान मंत्री निरंदर मोदी को सियोल सांती पुरुषकार 2018 से परधान मंत्री निरंदर मोदी को सम्मानित क्या गया है चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है भारती सविधान का कौन सा अनुचेद भारत को राज्यों का संग बताता है तो अनुचेद एक भारती सविधान का अनुचेद एक भारत को राज्यों का संग बताता है भारतिय सर्विदान को कुवासी फेडरल किस ने कहा था? तोई केसी वेर ने कहा था? भारज सरकार सिव्षा पर अपने GDP का कितना प्रतिस्त खर्च करती है तो नेक्स्ट कुछन है प्राचिन भारज में कितने महा जनपत है तो है 16 जनपत प्राचिन भारज में 16 जनपत है बक्ती आंदूलल किस सताबदी में शुरूआ था? तो साथी सताब्दी में भक्ती आंदोरन साथी सताब्दी में शुरू हुआ था डेन्मार्क बेड्मिंटन ओपन 2018 के महिला वर्ग में किस खिलाडी ने किताब जीता है तो है ताई त्यू इंग ने डेन मार्क बेर्डमिंटन ओपन दो वजार अठाय के महिला वर्ग में ताई त्यू इंग ने खिताब जीता है चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्योसन सेशन फसंद आ रहा हो तो लाइक बट्रें प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले वीडियो को शेर भी कर दे ताकि बाकी लोग भी हमासा जुड़ जाए और इस वीडियो को देख सके नेक्स्ट क्योसन है प्रसिद्य आत्री मारको पोलो किस देश का मून निवासी था तो इटली का प्रसिद्य आत्री मारको पोलो इटली देश का निवासी था भारत छोड़ो आंदुलन किस वर्स प्रारम हुआ था तो ये सन 1922 में भारत चोड़ो आंदोलन सन 1922 में प्रारम हुआ था सोभागी योजना का प्रहमुक लख से क्या है तुए सभी भारती परिवारों को विदूती करन सोभागी योजना का प्रहमुक लख से सभी भारती परिवारों को विदूती करन करना चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question, next question है प्रत्वी की सत्य का कितना प्रतिसत हिस्सा जल से ढखावा है तो दो तियाई हिस्सा, प्रत्वी की सत्य का दो तियाई हिस्सा जल से ढखावा है, कौनसी नदी को सांगपो भी कहा जाता है, तो ये ब्रहमपुत्र नदी को, ब्रह्मपुतर नदी को सांगपो भी कहा जाता है। किस देश ने दुनिया की मानेत प्राप क्रिप्टो क्रेंसी लॉंज की है। तो इस मार्सल आइसलेंड ने दुनिया की मानेत प्राप क्रिप्टो क्रेंसी लॉंज की है। चलिये आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question Next question है चुम्भी घाटी किस राज़े में इस्तिते है तो सिक्किम राज़े में चुम्भी घाटी सिक्किम राज़े में इस्तिते दो अस्तिया एक दूसरे से आपस में सयोंजी उत्तक से जुड़ी होती है उसे क्या कहते हैं तो यह सनायू दो अस्तिया एक दूसरे से आपस में सयोंजी उत्तव से जुड़ी होती है उसे सनायू कहते हैं उबर कम्पनी ने भारत के किसे अपने नए ब्राण अम्बेजलेती रूप में निफ्त किया है तो यह विराट कोहली को उबर कम्पनी ने भारत के विराट कोहली को अपने नए ब्राण अम्बेजले के रूप में निफ्त किया है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कोशन नेक्स्ट कोशन है कौन सूरी की प्रकास को साथ वर्णों में विवाजित कर देता है तो यह प्रीजम प्रीजम सूरी की प्रकास को साथ वर्णों में विवाजित कर देता है ठोस से गेस में बदलने की किरिया को क्या कहते हैं तो उर्दु पातन ठोस से गेस में बदलने की प्रकिरिया को उर्दू बातन कहते हैं राष्टपती रामनाथ कोविंद ने किस देश में हिंदी सचिवाले का उधगाटन किया है तो है मोरिसस में राष्टपती रामनाथ कोविंद ने मोरिसस में हिंदी सचिवाले का उधगाटन किया है पाँचली कमल पाए जाता है। इसके अलावा टमाटर में भी ऑक्सली कमल पाए जाता है। कौन सा देश ब्रिक्स से जुड़ने वाला पाँचली कमल पाए जाता है। कला याता यात परियोजना भारत तता किसके बीचे तो म्याआमार के बीचे। चेने आगे बढटते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कोसन, नेक्स्ट कोसन है। सोल्यम कार्बोनेट का सामाने नाम क्या है तो वासिन सोडा है। किसने रत्त समू की खोज की है तो काल लेंड इस्टिनर ने रत्त समू की खोज की है वर्ल हैपिनेस रिपोर्ट दो हजार अठारा में भारत की रेंग कितनी है तो 133 वी वर्ल हैपिनेस रिपोर्ट दो हजार अठारा में भारत की रेंग 133 वी है तो यह थे हमारे आज के SSJ इस्ट्रोग्राफर के एक्जाम में पूछे जानने वाले most important questions इसी के साथ आज का वीडियो यह समापत होता है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो like, comment और share करना बिल्कुल भी ना भूले और हाँ, अभी साथ वजे हमारा SSJ इस्ट्रोग्राफर का वीडियो नमबर 4 भी आने वाला है इसलिए उसे भी देखना ना भूले आज के लिए इतना ही, thank you झाले